हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका टारगेट फॉर IQ में। एंड आज हम लोग जो इस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो है Shanghai Cooperation Organisation की, जो कि एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। अब ये टॉपिक आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि कई बार ए पी ओ एग्ज़ाम्स में and U P P C S J में देयर आर सर्टेन क्वेश्चंस जो कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन पे आते हैं एंड उनके मीटिंग्स के बारे में डिस्कस करते हैं कि क्या क्या एजेंडाज डिस्कस हुए हैं, क्या फ्यूचर पर्सपेक्टिव है। सो ये सब सारी चीज़ें, ये सारी बातें हम करेंगे। टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपको इस वीडियो का कंटेंट अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें टारगेट फॉर IQ को, सो that कि हम नए नए वीडियोस कंटेंट ला सके एंड आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन रेगुलरली मिलती रहे। तो शुरू करते हैं इस के साथ Shanghai Cooperation Organisation के बारे में जान के कि क्या है ये ऑर्गेनाइजेशन एंड किस लिए सेटअप हुआ है, क्या इसके मोटिव्स हैं, एजेंडास हैं, मेंबर्स कौन-कौन हैं, चैलेंजेस क्या-क्या है। तो ये सारी बातें हम करेंगे इस पूरे वीडियो में, तो इसे लास्ट तक देखें। अब सबसे पहले हम बात करेंगे इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। ये ऑर्गेनाइजेशन सेटअप हुआ था 2001 में एंड जो चार्टर था, इसका चार्टर बेसिकली जो रूल, जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, जो रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, वो चार्टर्स में मेंशन होते हैं कि कैसे फंक्शनिंग होगी, क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस अगर आएंगे तो हम मेंबरशिप में, वर्किंग में, तो उसे हम कैसे डील करेंगे। तो चार्टर इसका साइन हुआ था Shanghai Cooperation Organisation का 2002 में, जो एंड इम्प्लीमेंट हुआ था 2003 में। अब इसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है, मीनिंग कि किस लैंग्वेज में इनके सारे डॉक्यूमेंट एंड ऑफिशियल वर्क जो होगा, वो है दो लैंग्वेज है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, रशियन एंड चाइनीज़। अब क्वेश्चन आता है कि ये ऑर्गेनाइजेशन सेटअप क्यों हुआ? तो ये ऑर्गेनाइजेशन, इस ऑर्गेनाइजेशन सेटअप करने का बेसिक पर्पस ये था कि नाइनटीन नाइन्टीज़ में जब सोवियत यूनियन ब्रेक हुआ तो जो कंट्रीज़ थी along with Russia, suppose Tajikistan, Turkmenistan, ये सब जो कंट्रीज़ है, उज़्बेकिस्तान, these countries were neighbours. तो जो पड़ोसी कंट्रीज़ है सोवियत यूनियन के ब्रेक होने के बाद उनमें कुछ प्रॉब्लम्स ना हो, क्योंकि अब अलग-अलग कंट्रीज़ हो गई तो उनके जो बॉर्डर्स के अटैच्ड हैं, तो हमेशा नेबर्स से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हो जाते हैं। Just like India has problems Pakistan के साथ और चाइना के साथ, तो इस तरह के प्रॉब्लम्स कभी हो सकते हैं। तो इसलिए इस ऑर्गेनाइजेशन का सेटअप किया गया था ताकि रशिया जो है और उसके साथ अगल-बगल तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, इनकी जो भी प्रॉब्लम्स हो वो आराम से एक टेबल पे पीसफुली हम बैठ बैठ के जो लीडर्स है वो सॉल्व कर सके, एक पीसफुल सॉल्यूशन निकाल सके without indulging in a war. लड़कियों देन अब बात आती है कि जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका सेटअप क्या है, कब कब ये मिलते हैं, कब कब मीटिंग होती है। तो इनके दो समिट होते हैं एक साल में, एक होता है head of the state level पे एंड एक होता है head of the government level पे। और डिफरेंट रिप्रेजेंटेटिव जो है वो अटेंड करते हैं अलग अलग मीटिंग। अभी रिसेंटली SCO की Shanghai Cooperation Organisation की डिफेंस मिनिस्टर मीटिंग हुई है, तो हम इसके बारे में आगे बात करेंगे। नाउ अब ये ऑर्गेनाइजेशन सेटअप तो हो गया, बट इसको सेटअप किया किसने? इसको सेटअप करने के पीछे पांच कंट्रीज़ का रोल है, जिन जिसकी वजह से इस ऑर्गेनाइजेशन का जो इनिशियल नाम था वो शंघाई फाइव के नाम से था, जब 2001 में इसका सेटअप हुआ ऑर्गेनाइजेशन का। जो पांच कंट्रीज़ हैं वो हैं Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Russia and Tajikistan, और इन पांचों कंट्रीज़ को इसलिए शंघाई फाइव भी कहा जाता है। Now later on जब 2001 की में इस ऑर्गेनाइजेशन के बनने के बाद, जो कि इनिशियली शंघाई फाइव के नाम से जाना जाता था, then Uzbekistan ने इसको ज्वाइन किया इस ऑर्गेनाइजेशन को, क्योंकि वो भी एक पीस रेजोल्यूशन सेटअप करना चाहता था कि सारे कंट्रीज़ में पीसफुल टॉक्स हो। तो उज़्बेकिस्तान के ज्वाइन करने के बाद इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम जो था वो Shanghai Cooperation Organisation पड़ गया। नाउ अब इंडिया के बात आती है कि इंडिया ने कब ज्वाइन किया। तो इंडिया ने को इस ऑर्गेनाइजेशन में 2005 में एक ऑब्जर्वर का स्टेटस दिया गया था। ऑब्जर्वर आप कह सकते हैं कि non permanent member, temporary members कह सकते हैं, जो कि मीटिंग को ऑब्जर्व करने के लिए बस मेंबर्स हैं। बट लेटर ऑन इंडिया को 2017 में इसका मेंबर बनाया गया अलॉन्ग विद पाकिस्तान। श्योर। Now अब मेंबर स्टेट कौन कौन से है इस ऑर्गेनाइजेशन के, ये हम जानेंगे। पहले Kazakhstan, China, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, और जो लेटर मेंबर्स हैं 2017 में जो ऐड हुए वो इंडिया एंड पाकिस्तान। नाउ अब ऑब्जर्वर स्टेट्स कौन से अभी भी ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं इस ऑर्गेनाइजेशन में, वो है Afghanistan, Belarus, Iran and Mongolia. अब ये तो हो गए permanent members and observer state. अब इसमें कुछ डायलॉग्स मेंबर्स भी हैं जिनका एक अलग प्रोमिनेंट रोल है, वो हैं Azerbaijan, Armenia, Cambodia, Nepal, Turkey and Sri Lanka. अब इसके बाद हम बात करेंगे कि इस ऑर्गेनाइजेशन का जो ऑब्जेक्टिव है वो क्या है। सो, सबसे पहले जैसे हमने बात किया कि इस ऑर्गेनाइजेशन का सेटअप जो किया गया था वो बाकी सारे नेबर कंट्रीज़ में, जो कि ये सारे कंट्रीज सेंट्रल एशिया में लाई करती हैं, तो इनमें पीसफुल टॉक्स के लिए एंड इसके अलग-अलग और भी डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स हैं, सच एज पहली बात आपस सारे कंट्रीज़ में जो नेबर्स है उनमें एक म्यूचुअल ट्रस्ट डेवलप करना, कोऑपरेशन लाना। Cooperation in terms of what? Cooperation होना चाहिए पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव से। सारे कंट्रीज़ में जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट है उनके सेटअप में कोई प्रॉब्लम नहीं करना है किसी भी एक कंट्री को दूसरे कंट्री के सेटअप में। दूसरा, ट्रेड और इकोनॉमी को मेंटेन करना है, हर एक कंट्री के प्रोग्रेस के लिए जो भी स्टेप्स हैं वो लेने हैं ताकि हर एक कंट्री ईजिली ग्रो कर सके। Then research and technology और जो कल्चरल प्रोटेक्शन है और जो माइनॉरिटी प्रोटेक्शन है उनके ग्रोथ के लिए सारे जो भी इनोवेटिव स्टेप्स हैं वो बाकी कंट्रीज़ लेंगे। Then education के सेक्टर में, एनर्जी, ट्रांसपोर्ट, टूरिज्म, इन्वायरमेंट के सेक्टर में सारे कंट्रीज़ में एक कोऑपरेशन होना चाहिए एंड जो भी रेजोल्यूशन पास होगा वो सारे कंट्रीज़ के डेवलपमेंट के लिए होगा इन सारे टर्म्स में। Then democratic economic order setup करना होगा। Then international drug trafficking, जो ड्रग ट्रैफिकिंग जो एक बहुत बड़ा फैक्टर है बाकी कंट्रीज़ में, सेंट्रल एशिया में काफ़ी लेवल हद तक फैला हुआ है, तो जो भी इलीगल ड्रग ट्रैफिकिंग है उसको रोकना। Then आता है टेररिज्म, जो कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम है सारे कंट्रीज़ के across all the countries in the world. ये जो भी अफेक्टेड हैं टेररिज्म से उन पे सेंट्रल एशिया में पर्टिकुलर जो कंट्रीज़ है उन जहाँ जहाँ टेररिज्म है, क्योंकि हर एक कंट्री टेररिज्म से अफेक्टेड है, तो उसके लेकर टेररिज्म को लेकर कॉन्क्रीट स्टेप्स उठाने होंगे, सारी कंट्रीज़ को कोऑपरेशन करना होगा एक दूसरे को। एंड लास्टली एक प्रोमिनेंट रोल है जो कि Shanghai Cooperation Organisation का मेजर रोल बन गया 2008 के बाद से, कि Shanghai Cooperation Organisation ने अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी के लिए नए नए स्टेप्स करने की कोशिशें की ताकि पीस वहाँ पे सेटअप हो सके। हालांकि अभी अफगानिस्तान काफ़ी अनस्टेबल है एंड तालिबान ने कैप्चर कर लिया है पावर, तो that is something जो कि आने वाले समय पता चलेगा कि अब इसका इफेक्ट क्या पड़ता है Shanghai Cooperation Organisation में। ऑलराइट, अब इंपॉर्टेंस बात, बात करते हैं इंडिया के क्या इंपॉर्टेंस है इसमें। तो फर्स्टली जैसा कि हम देख रहे हैं कि फर्स्टली सिक्योरिटी टर्म में हम बात कर चुके हैं टेररिज्म के लिए, क्योंकि सेंट्रल एशिया में कई सारी कंट्रीज़ है जहाँ से अफगानिस्तान हो गया और आसपास की पाकिस्तान के जो कंट्रीज़ हो गई, तो ये सारी कंट्रीज़ से जितनी भी सेंट्रल एशिया कंट्रीज़ है उनको भी टेररिज्म का खतरा है और इंडिया को भी साथ ही साथ टेररिज्म का खतरा है। And anti drug trafficking, drug trafficking को लेकर के जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं, जितने भी सारे स्टेप्स हैं, उनको इंडिया को नए नए स्टेप्स लेने होंगे ताकि जो ड्रग ट्रैफिकिंग का जो ट्रैप है उसको जल्द से जल्द एंड किया जा सके। ठीक है, then energy की बात अगर करते हैं तो एनर्जी को लेकर के इंडिया जो कि एक एनर्जी डिफिशिएंट कंट्री है, इंडिया को एनर्जी की रिक्वायरमेंट, और लेटर ऑन इंडिया जो है इन सारे कंट्रीज से अपने एनर्जी सेक्टर्स बाय कर सकती है। एंड तापी पाइपलाइन जो थी पहले तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया की पाइपलाइन जो थी, जो कि पहले मनमोहन सिंह गवर्नमेंट के टाइम पे थी, then उसके बाद ये इस प्रोजेक्ट को ड्रॉप कर दिया गया था चूँकि यूएस के साथ इसके रिलेशंस डेवलप हो गए थे। Then इस इस पाइपलाइन को जो है वो भी कंटिन्यू किया जा सकता है ताकि इंडिया को एनर्जी सेक्टर में भी ग्रोथ हो सके। Then trade के पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए तो सिर्फ belt and road initiative India जो डेवलप, चाइना जो डेवलप कर रहा है इंडिया के बॉर्डर के पास, सो उससे भी इंडिया के ट्रेड को प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पे सारी कंट्रीज़ के साथ इंडिया को स्टेप्स लेने होंगे ताकि किसी भी कंट्री का जो ट्रेड है चाइना के इनिशिएटिव्स की वजह से वो अफेक्टेड ना हो। Then last point जो है वो अपने ट्रेडिशनल फ्रेंड जो रशिया है, जो कि रशिया को एक इंडिया का ट्रेडिशनल फ्रेंड माना जाता है, क्योंकि नाइनटीन फिफ्टीज़ से लेकर के हमेशा नाइनटीन सेवेंटी बांग्लादेश वॉर में भी रशिया ने इंडिया का काफ़ी साथ दिया है, बांग्लादेश लिबरेशन वॉर में भी यूएस के अगेंस्ट इंडिया, रशिया ने इंडिया को सपोर्ट किया है। तो इंडिया रशिया को ट्रेडिशनल फ्रेंड माना गया। तो ये प्लेटफॉर्म जो है इंडिया को एक फ्रेंडशिप रिलेशन भी सेटअप करने का एक अच्छी अपॉर्चुनिटी देता है। अब डिफेंस मिनिस्टर मीटिंग की बात करते हैं जो कि अभी रिसेंटली हुई है। तो अब इस मिनिस्ट्री में बात क्या हुई, सबसे पहले जो Shanghai Cooperation Organisation के, मैंने जैसे आपको स्टार्टिंग में बताया कि एक meeting head of the state की होती है, एक हेड ऑफ द गवर्नमेंट की होती है। तो अभी ये मीटिंग जो होती डिफेंस मिनिस्टर मीटिंग के लेवल पे हुई थी एंड ये दुशानबे ताजिकिस्तान में ये मीटिंग हुई थी। अब इसमें बात क्या हुई, सबसे पहले राजनाथ सिंह जी ने इस मीटिंग को अटेंड किया एंड कुछ टॉपिक्स थे जिसमें उन्होंने बात किया। सबसे पहले टेररिज्म, जिसमें उन्होंने बात किया कि टेररिज्म को हर कंट्रीज़ को सपोर्ट करना होगा टेररिज्म ख़त्म करने में। Then climate change जो कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम अभी चल रही है, जिस पे सारे कंट्रीज़ को अपने अपने कार्बन एमिशन के टारगेट सेट कर रहे हैं। एंड अभी आई I P C I P C C की रिपोर्ट भी आई थी जिसमें ये बोला गया था कि जो क्लाइमेट चेंज है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, तो कंट्रीज़ को सारे स्टेप्स लेने होंगे। Then vaccine diplomacy, मतलब कि हर कंट्रीज़ जो है वो अपने अपने पॉपुलेशन के लिए वैक्सीन बचा के रख रही है, स्टॉक में जितना ज़रूरत नहीं है उससे ज़्यादा रख रही है, एंड ग्लोबल जितनी पुअर कंट्री है उसके लिए वैक्सीन को प्रोवाइड नहीं करा रही है। This is something vaccine diplomacy. Then आपके फूड सिक्योरिटी, जैसा कि आप जानते हैं कोविड पैंडेमिक के बाद फूड सिक्योरिटी की प्रॉब्लम काफ़ी हो गई है एंड अब जो है जितनी भी पुअर कंट्रीज़ है वो काफ़ी फूड अफेक्टेड हैं फूड सिक्योरिटी के लिए। Then disaster infrastructure के लिए इनको ध्यान देना होगा and then connectivity with Central Asia, ये इस इंडिया को एक अच्छा प्लेटफॉर्म देता ताकि इंडिया जो है अपने सेंट्रल एशिया के साथ जो इतनी कनेक्टिविटी है उसको मेंटेन कर सके। सो इन पॉइंट्स पे बात हुई। अब चैलेंजेस भी है इसके साथ साथ इंडिया का इस ऑर्गेनाइजेशन में शामिल होने के लिए। पहला, पाकिस्तान जो कि साथ साथ इस ऑर्गेनाइजेशन में मेंबर बना है, तो पाकिस्तान हमेशा चाइना के साथ कपल करके जो भी स्टेप्स होंगे, जो भी रेजोल्यूशन होंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि टेररिज्म को हमेशा पाकिस्तान ने प्रमोट किया है, तो पाकिस्तान हर एक स्टेप को रोकने की कोशिश करेगा चाइना के साथ मिल करके, जो कि जाहिर सी बात है। एंड Shanghai Cooperation Organisation में चूँकि रशिया है, तो रशिया के साथ रिलेशन अच्छे करने के लिए इंडिया को हो सकता है कि यूएस के साथ जो रिलेशन है उसको डाइल्यूट करना पड़े एट अ टाइम, जो कि हमेशा कॉन्फ्लिक्ट रहता है यूएस और रशिया के बीच में। एंड लास्टली चाइना और रशिया जो कि को फाउंडर्स है उसमें इस ऑर्गेनाइजेशन के, सो इसलिए ये भी पॉसिबिलिटी बनती है कि चाइना हर एक स्टेप्स को ऑब्स्ट्रक्ट करने की पूरी पॉसिबल कोशिश करेगा जो कि चाइना, जो भी इंडिया लेगा पाकिस्तान के अगेंस्ट या टेररिज्म के अगेंस्ट, क्योंकि चाइना हमेशा से अपने पाकिस्तान को सपोर्ट करता है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के लिए और अपने पर्सनल पॉलिटिकल मोटिव्स के लिए। सो, ये सब चीज़ें हैं जो कि इस ऑर्गेनाइजेशन को काफ़ी इंपॉर्टेंट बनाती है अलग अलग पर्सपेक्टिव से। सो दिस इज़ समथिंग जो कि आपको डेवलप करने वाली है एंड एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से ये इंपॉर्टेंट हो सकती है। एंड ये सब सारी चीज़ें हैं जो कि एग्ज़ाम में आपसे अलग अलग पॉइंट्स पे पूछे जा सकते हैं। तो आज के लिए इस टॉपिक को हम यहाँ पे एंड करेंगे एंड मुझे, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये टॉपिक पसंद है एंड जितने भी कंटेंट है वो आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रूव होंगे। सो हमें सपोर्ट करते रहिए, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, सो that हम अपने नए नए कंटेंट्स, नए नए टॉपिक्स के साथ आपको, आपके लिए लाते रहें। Thank you.